तो Power BI की हमारी इस Class में हम बात कर रहे हैं आपके साथ Calculation मना Functions की अब एक चीज़ और यहां पर जाने जिए कि हम Power BI जो हमारे बात करेंगे आज Text Function के उपर तो Function क्यों Apply करते हैं तो जाईशी बात है जब डेटा इंपोर्ट करके लाते हैं तो डेटा हमारे अकॉर्डिंग नहीं होता है तो हमें अपने अकॉर्डिंग लाने के लिए इसको Formula के दिए Verify करना होता था जैसे कि Last Class में आपको मैंने काम दिया था चलिए उसी काम को यहां पर लेते हैं कि Last Class से मैंने बताया था कि SID के ऊपर मीनमम डेट की quantity लानी है आपको राइट तो आपने शाहिए आपसे नहीं हो पाया चलिए हम आपके साथ करते हैं सबसे पर हम टेवल पर जाएंगे टेवल पर यहां हम देते हैं और यहां आपको पता है कि हम All Formal लगाएंगे यहां वन टाइम में यहां शो जाए इसलिए हमने लगाया लिस्ट आफ आइड आगए मैं इसको एक काम करता हूं इसको मैं असेंडिंग और में शॉट कर लेता हूं फिर हम नियो कॉलम पे क्लिक करते हैं हमें इसकी मिनमम डेट लेकर आनी है तो मैंने फॉर्मूला इसको प्यूलो दो तीन बर बता चुको एक ब्लाव मतायता हूं यहां od9 यहां लाने के लिए यहां पर लगाएंगे मिन इस मिन एक्स में सीलेक्ट करेंगे फेल्टर कंडर देंगे डेटा और यहां देंगे कि से बाविवल लस्टार मातर क्फिक i.n कि смडック कि लोज करते हैं कॉमा और हमें किसका देट का मिनमम चाहिए तो हम यहां पर देट स्लेक कर लेते हैं कि देट की मिनमम वैलो आ गया है अग मुझे सी आईडी वान का एक तारिक का टोटल चाहिए तो यहां मैं सम एक्स भी लगा सकता हूं कि यहां सर्ट सम एक्स में लगा सकता हूं पट सम एक्स में यहां पर क्वान्टीटी हमने यहां पर लिखा और मैं यहां सम एक्स का इस्तिमाल करता हूं सम एक्स सम एक्स में हमने लिया अपना फिल्टर का फॉर्मूला फिल्टर के अंदर हमने लिया डेटा और डेटा में हमने क्या किया डेटा में हमने हम बोला कि CID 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 equal to CID अब दिखाए कि दो कंडीशन हम इसमें क्या करते हैं फिल्टर में दो कंडीशन लगाना चाहते हैं तो दोनों कंडीशन को ब्राइकेट में रखेंगे यहां रखेंगे यहां रखेंगे यहां पर और होता तो प्लस बट एंड है तो मिल्टिप्लाइग कि वापस बढ़कर दिये हमने बोला डेटा के अंदर कि डेट इक्वल टू अगेन डेट है यहां डेट होना चेह नहें अच्वल एंडेट उसके बाद हम इसको फिल्ट्र को लोज कर लिया कॉमा हमने हा दिया क्वान्टिटी डेटा की क्वान्टिटी एंटर बेश्क कर देखेंगे यहां एटर्ण बट प्रॉलम क्या है कि वान टाइम अगरमान लिजिए कि इसके अंदर वान टाइम है तो आपने सम कर दिया क्वानिक बट नाम होता दो चीजे एक तो नंबर है इसलिए आपने सम कर लिए तो चलो अगर उनीक होगा तो रिकॉर्ड दिखा देगा मअब टाइम होगा है दोनों को सम कर देगा यहाँ प्रॉल्अ मूंब को लगा करना एं अगर यह दो ना दिखभागै की आ हम लुक अप करना है हमें लुकrock करना है किति फर्मूला विहां से हटाता हूं ona look up v shakes of formula लगाता हूं लगाता। लुक हमें कों सा कॉलूम् ag है ऐसके हैं यूज है पिर किस कालन में सच करना है तो हमें सर्च करना है कहा पिस की डीटा का जो डी आ आईडी है, CID है, और क्या सर्च करना है, तो, अगें CID, होंबर्क का, सर्च टू, सर्च टू में हमने आप लिया, डेट, और क्या हमें, क्या चाहिए हमें, हमने बोला सर्च वैलू जो है, हमारा, एम डेट है, ऐसी आप तीसा चोथा भी कर सकते हैं, तो, लुक अप वैलू फॉर्मूला, यहां को, सही, क्रेक्ट, रिजल्ट देगा, नहीं, ए टेबल मल्टिपल वैलू वा सप्लाइट वियर सिंगल एस्पेक्टेट, यहां पर एक दिक्कत हो गई, जर्द, कि मल्टिपल डेता है, लुक अप जो है, मल्टिपल डेत, लुक अप वैलू जहा है, मल्टिपल को, साइल्स, सो नहीं करता है, मल्टिपल को सो करना चाहिए, एक मिन में, एक यहां पर खाण, कि आपके हमें कौन्टिटी को चाहिए हमने बोला डेटा की और एक होना चाहिए फिर हमने बोला डेटा का डेट और एम डेट एक होना चाहिए एक कंडिशन में अठागे देखाँ कि यहां पे डेटा अब यहां पे देख रहे हैं टेवल वाज सप्लाइड वेर्द सिंगल वैलू एस्पेक्टेड लुकप वैलू फॉर्मूला आपका यूज होगा कि इस पे जहां रिजल्ट सिर्फ वन टाइम आ रहे हैं मल्टिपल टाइम है तो शो नहीं करेगा वो वी लुकप की तरह नहीं है सर ठीक है और इसका कोई अल्टिनेटिव निकालना है